अरे कोशिश तो कर, हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। अर्जुन सा लक्ष्य साध, अरे निशाना तो लगा और फिर देख सूखे रेगिस्तान से भी जल निकलेगा। और अगर तुझे तेरी किस्मत लगती है बंजर, तो मेहनत से अपने सपने सींच के तो देख, इस बंजर किस्मत से भी सफलता का फल निकलेगा।
हार्दिक स्वागत, मेरा हार्दिक नमस्कार स्वीकार करिए। श्री कृष्णम वंदे जगतगुरुम, राधे राधे। और आज की इस हमारी टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज में हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक है हड़प्पा सभ्यता। आज के इस हड़प्पा सभ्यता के टॉपिक में भी मैंने चुनिंदा लगभग 25 के करीब प्रश्न रखे हैं और कुछ ऐसे प्रश्न रखे हैं जिसमें आपको हो सकता है कुछ थोड़ी सी असुविधा हो प्रश्नों को हल करने में। फिलहाल आपसे अनुरोध है जल्दी से तुरंत क्लास में आइए और कॉपी पेन लेकर बैठिए। और हमारा पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ रहा है बिना किसी भूमिका के। और पहला प्रश्न है जुड़ा हुआ है ताम्रपाषाण काल से हड़प्पा के साथ, और ये कह रहा है जंगली फल बेर तथा यू आकार के चूल्हों के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं। जंगली फल बेर, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, और यू आकार के चूल्हों के साक्ष्य हमें कहाँ से मिले? आप जवाब दे सकते हैं, प्रमाण किस ताम्रपाषाणिक स्थल से मिले हैं। ध्यान दीजिएगा थोड़ा प्रश्न को, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट था, मैंने इस पेपर में डाल दिया है। आप सभी को रिप्लाई करना है, बालाथल, गणेश्वर, आहाड़ या फिर प्रकाश। और मुझे उम्मीद है अगर कहीं पर गलती से भी आप गणेश्वर को चुन रहे हैं तो जवाब गलत हो जाएगा। और ये जवाब है बालाथल। आप ध्यान रखिएगा, गणेश्वर एक ऐसा स्थल है जो हड़प्पा वासियों के लिए तांबे की वस्तुओं का स्रोत है, तांबे का स्रोत है, तांबे की वस्तुओं का स्रोत है। तांबा तो उन्होंने फिलहाल राजस्थान की खेतड़ी की खानों से प्राप्त किया है हड़प्पा वासियों ने। और अब देखिएगा, एक बढ़िया प्रश्न है आपके सामने, ये देख पाते हैं, ये प्रश्न ये कह रहा है कि हड़प्पाई स्थल से नमक बनाने का बाड़ा जैसी एक संरचना कहाँ से मिली है। हमारे लिए ये प्रश्न भी बड़ा महत्वपूर्ण हो सकता है कि क्या हड़प्पा वासी अपने भोजन में नमक का प्रयोग करते रहे होंगे, नमक से परिचित थे या नहीं। एक बड़ी बात यह है, आप ध्यान दें, अगर स्वतंत्रता के बाद जो हमने स्थल खोजे हैं और जो मैक्सिमम जो स्थल स्वतंत्रता के बाद जो हमें हम आइडेंटिफाई करते हैं वो गुजरात में मिलते हैं। समुद्र तटीय स्थलों के पाए जाने से हमें ये अनुमान हम लगा सकते हैं कि हाँ वो नमकीन पानी है, नमक है, और जैसे वो प्राकृतिक स्रोतों से नमक बनता है तो संभवतः वो नमक का प्रयोग करते रहे होंगे। आज की डेट में ये जो प्रश्न कह रहा है कि नमक बनाने जैसा बाड़ा जैसी संरचना कहाँ से मिलती है, पादरी से, धौलावीरा से, लोथल से या फिर रोजदी से। और अगर आपने यहाँ पर फिर जवाब लोथल दिया है तो जवाब गलत हो जाएगा और इसको हल करिएगा, ये जवाब है पादरी। ठीक है, याद रखिएगा, प्रश्न बेहतरीन है और गलत नहीं होने चाहिए परीक्षा में। और ये भी एक ताम्रपाषाणिक प्रश्न है। क्योंकि कुछ ऐसे टेक्निकल प्रश्न मिले मुझे जो आप तक पहुँचने चाहिए थे, आप देख लीजिए किस संस्कृति में मृतक के निचले पैर को दफनाने से पहले काट दिया जाता था, मतलब घुटनों से पैर काट कर शवों को दफनाया गया है। ये किस संस्कृति की विशेषता है? जैसे ताम्रपाषाण काल में एक ये भी पूछा गया है कि मिट्टी के ताबूत में रखकर दफनाया गया शव कहाँ से मिला है, तो आपको जवाब पता होगा, पता ही है। ये देख लीजिए आप, जोरवे संस्कृति में या फिर नवपाषाण संस्कृति में या फिर कैथा संस्कृति में या फिर चित्रित धूसर मृदभांड संस्कृति में मृतक के पैर को काट कर शवों को दफनाया गया है। और ये परंपरा आपको पता है जोरवे संस्कृति में है। गलत तो नहीं किया है? इस प्रश्न को गलत फिलहाल मत करिएगा और भविष्य के लिए नोट कर लीजिएगा। आगे आप देखिए, ये प्रश्न है ताम्रपाषाण काल का ही प्रश्न है ये, और ये कह रहे हैं कि समाधि की मुद्रा में एक योगी का कंकाल समाधि की मुद्रा में दफनाया गया, किस ताम्रपाषाणिक स्थल से मिला है? तो ये तीन प्रश्न आपके, वो जंगली बेर वाला और शवों के पैर काट कर दफनाए जाने वाला, और ये वाला एक प्रश्न, एक योगी को समाधि की मुद्रा में दफनाया गया है, बिठूर, मालवा, नवदा टोली, बालाथल। तो आई थिंक शायद आप कर पाएंगे। और यहाँ पर जवाब है बालाथल। इम्पॉर्टेंट प्रश्न है, आगामी किसी भी परीक्षा के लिए संभावित रूप से इम्पॉर्टेंट हो सकता है, और कुछ नहीं भी इम्पॉर्टेंट अगर हो सकता है आपको लगता है तो कम से कम आपकी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए ये प्रश्न आपके दिमाग में रहने चाहिए। वो मैच करा रहा है मनकों का कारखाना, तो आप यहाँ पे आप नंबर डाल लीजिए, वो चन्हूदड़ो और लोथल में भी है, मनके बनाए जाते थे। और आप मुझे बताएंगे क्या मनके बनाने की जानकारी हमें नवपाषाण काल में सर्वप्रथम कहाँ से मिलती है? मनके बनाए जाते थे कहाँ से? तो वो तमिलनाडु का स्थल है पय्यमपल्ली। ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट है।
है ना। पय्यमपल्ली से मनके बनाने का नवपाषाण काल में ये हमारे पास प्राचीनतम साक्ष्य है। तांबे का स्रोत राजस्थान में खेतड़ी की खाने हैं, राजस्थान में है ये, तो याद रखिएगा। वो कह रहा है स्टेडियम, तो जूनी कुरन, आप इसे यहाँ पर धौलावीरा के साथ ऐड कर सकते हैं। धौलावीरा में भी एक स्टेडियम के साक्ष्य हैं। वो क्या खेलते थे ये हमें नहीं पता है, लेकिन हाँ आउटडोर स्टेडियम जो है हमारे पास वो ये दिखाता है कि खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन होता था। ठीक है, हमारे पास इंडोर गेम्स के भी साक्ष्य हैं, जैसे हमारे पास लूडो पासे जैसी संरचना है, शतरंज के खेल के साक्ष्य भी हमारे पास मिले हैं। आपको जानकारी होगी पुरोहितों के आवास you know Mohenjodaro से हैं। तो यहाँ पर जवाब आएगा तीन एक चार दो। क्लियर हो गया होगा। तो तदनुसार यहाँ पर आप देख लीजिए ये ऑप्शन ए सही होगा, तीन एक चार दो। क्लियर हो रहा है। आगे देखिए, जल्दबाजी मत करिए और आप हमें जवाब दीजिएगा। ठीक है, किस फसल की कृषि का साक्ष्य किसी भी सैंधव स्थल से नहीं मिला है? एक ऐसी कृषि की बात हो रही है जो हड़प्पा सभ्यता में हमें उपलब्ध नहीं है। धान एवं गेहूं, तो धान भी है गेहूं भी है। धान के लिए हमेशा पूछा गया है, चावल के दाने you know आपको लोथल दिखाई पड़ता है, आपको धान की भूसी आपको रंगपुर दिखाई पड़ता है। यव एवं रागी, यव यानी जौ है, तो अब यहाँ पर देखिएगा जौ तो है लेकिन रागी नहीं है, तो ये विकल्प आप नहीं चुन सकते। जव के साक्ष्य आपको बड़ावली से मिले हैं, ऐसा कहा जाता है कि बड़ावली का जौ सर्वोत्तम किस्म का है। गेहूं, सरसों एवं चना, ये तीनों फसलें मिलती हैं। सरसों एवं चना बोया गया था, कालीबंगा का जो खेत है मिश्रित खेती का पहला नमूना है, याद है आपको। और फिर बच क्या रहा है, गन्ना, आलू एवं रागी। तो यहाँ पे सही ऑप्शन होगा हमारे पास हड़प्पा सभ्यता में गन्ना, आलू और रागी जैसी कृषि फसलों के साक्ष्य उपलब्ध नहीं होते हैं। तो ऐसा लगता है कि शायद ये फसलें हड़प्पा वासियों के द्वारा अपरिचित थीं। आलू तो आपको पता ही है पुर्तगालियों के द्वारा भारत में लाई गई है, तो आलू तो कदापि मिलने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। ये कह रहे हैं उत्खनन में प्राप्त हड़प्पाई मोहरों पर ये पशु युग्म अंकित नहीं है। तो अब ये प्रश्न बड़ा कॉमन है, कई बार पूछा गया है, और इसमें आप देख सकते हैं हाथी, घोड़ा, सांड एवं एक श्रृंगी पशु। तो पहला ही ऑप्शन गलत हो जाएगा।
अब उसमें हाथी भी है और सांड भी है, लेकिन बाकी ये दो युग्म नहीं है। आप अगर थोड़ा ध्यान से गौर करेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा कौन से पशु युग्म अंकित नहीं है। तो ध्यान रखिएगा, घोड़ा है, गाय है, शेर है पूरी तरह से और ऊँट है। ये वाला विकल्प आप देखेंगे। आप ध्यान रखिएगा, इन चार पशुओं का चित्रांकन बिल्कुल भी उस पशुपति की मुहर पर नहीं है। घोड़े के अंकन वाली कोई मुहर हमारे पास उपलब्ध नहीं है। गाय के अंकन वाली, शेर के अंकन वाली और ऊँट के अंकन वाली कोई भी मुहर हमारे पास पूरी हड़प्पा सभ्यता में उपलब्ध नहीं है। बाघ का अंकन हुआ है, बाघ यानी व्याघ्र का अंकन तो हुआ है, मोहनजोदड़ो वाली मुहर पे भी है और केवल सिंपल व्याघ्र अंकित मुहर कालीबंगा से मिलती है, ये आपको पता है। तो जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ ये ध्यान देने की ज़रूरत है। बारासिंगा का अंकन कहाँ की मुद्राओं पर है मुझे बताएंगे आप? बारासिंगा आमरी की मुद्राओं पे मिलता है। मुहरों या मुद्राओं पे जो भी आप टर्म यूज़ करना चाहें। गैंडे का चित्रांकन भी आमरी की मुद्राओं पर है, उसमें है ही, पशुपति की मुहर में तो है ही। और अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, बहुत बढ़िया और अच्छा प्रश्न है ये, इम्पॉर्टेंट है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आप कह सकते हैं। इसकी जानकारी हड़प्पा वासियों को नहीं थी। पकी ईंटें हैं या नहीं? हैं, पकी ईंटें तो हैं, पकी ईंटों के भवन हैं, लेकिन अब ध्यान दीजिएगा, नहर नहीं है, गन्ना नहीं है, लेकिन यहाँ पर पकी ईंटें हैं, तो इस ऑप्शन को आप चुन नहीं सकते। हड़प्पा सभ्यता में हमारे पास नहरों के साक्ष्य नहीं हैं, ध्यान ध्यान देना होगा। अपवाद स्वरूप हमारे पास जो नहर जैसी संरचना का एकमात्र अप्रत्यक्ष साक्ष्य मालवण से मिलता है। ठीक है, एक बात ये क्लियर रखिए। फिर इंग्लिश बॉन्ड प्रणाली से परिचित हैं। ईंटों को एक बार क्षैतिज रखा जाता है और फिर एक बार पट रखा जाता है, तो यही कहलाता है इंग्लिश बॉन्ड प्रणाली। लेकिन फिर आपको पता है कि घोड़ा है, रेयर है, सुरकोटदा से इसका कंकाल मिला है और भी थोड़े थोड़े साक्ष्य हैं हमारे पास। शेर से बेसिकली हमारे पास मोहरों पर उपलब्ध नहीं है, शेर से परिचित रहे होंगे लेकिन शेर का अंकन या शेर की मृणमूर्तियां नहीं है हमारे पास, यद्यपि कि बाघ का चित्रांकन है। अब ध्यान दीजिएगा, घोड़िया छत का उदाहरण तो मिलता है हमें हमें।
गांव में पुराने मकानों में आज भी इसका इस्तेमाल होता है। अब तो फिलहाल ये समाप्त प्राय है, सभी जगह पक्के मकान बन रहे हैं। ढेकली नहीं है, ध्यान रखिएगा, किसी भी दशा में ढेकली नहीं है। कुएं पर पुल्ली नहीं है, गिरनी नहीं है, किसी भी दशा में नहीं है, ध्यान रखिएगा। बहुत अद्भुत बातें मैं बता रहा हूँ। इसी प्रश्न को लेके किसी परीक्षा में कुछ थोड़ा सा हल्का सा विवाद भी हुआ था किसी प्रश्न को लेके, और उसमें वो प्रश्न की थोड़ी सी भाषा, प्रश्न गलत संदेश दे रहा था। अब ध्यान रखिएगा, ढेकली और कुएं पर पुल्ली नहीं है किसी भी दशा में। वो कह रहे हैं किसकी जानकारी नहीं है, तो अब यहाँ पे घोड़िया चाहते, अब यहाँ पे देखिएगा वैज्ञानिक तरीके से बनाई गई मेहराब ये नहीं है, लोहा भी नहीं है, गन्ना भी नहीं है, तो कुल मिला के यहाँ पे सही जवाब है डी। ठीक है, अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मैं आपको बताता हूँ, वैज्ञानिक तरीके से बनाई गई मेहराब नहीं है, है ना। अब मामला ये है, कभी कभार एक आध प्रश्न और आया है, टोडा मेहराब शैली का एक उदाहरण हमारे पास है हड़प्पा सभ्यता में, और वो है मोहनजोदड़ो के स्नानागार की नाली में। ठीक है, मोहनजोदड़ो के स्नानागार की नाली में हमें दिखता है, स्नानागार की नाली में, आप नोट कर लीजिएगा। मेरे साथ जुड़िए आप सब और लगातार आप पढ़ाई पर बने रहिए। गोल मेहराब का उदाहरण अगर कहता है तो वो एकमात्र उदाहरण लोथल से है, तो लेकिन वैज्ञानिक तरीके से बनाई गई मेहराब अभी हमारे पास भारतीय परंपरा में अभी नहीं है। ठीक है, वो आगे आएंगी। तो फिलहाल इस प्रश्न को देखिए, हड़प्पाई लिपि को लिखा गया होगा, किस संभावना है, किस शैली में लिखा गया है, तो लिपि क्या कहलाती है ये ध्यान रखिएगा, उसको कहा गया है भावचित्रात्मक, भावों को चित्रित करने वाली, भावचित्रात्मक। ठीक है, इसी को इंग्लिश में कहा गया है पिक्टोग्राफिक। ठीक है, तो बेस्ट्रोफेदन शैली, तो इसका मतलब यही है, एक बार दाएं से बाएं, एक बार बाएं से दाएं, एक बार दाएं से बाएं, एक बार बाएं से दाएं। इसी बेस्ट्रोफेदन शैली को लिखने के लिए जो ये तरीका है, इसी को हिंदी में कहा जाता है गोमूत्रिका शैली, और इसी के लिए एक शब्द और यूज हुआ है जिगजैग पैटर्न। तो आपके पास यहाँ पे सही विकल्प होगा उपर्युक्त सभी, है ना। आपने अगर जवाब केवल ए दिया है तो गलत हो जाएगा, यहाँ पे तीनों विकल्प चुने जाएंगे, उपर्युक्त सभी, सभी, क्योंकि सभी का मतलब एक ही हो रहा है।
किस लिपि का प्रयोग किया गया है? तो अभी अब इस प्रश्न का जवाब आप कर पाएंगे। और यह है पिक्टोग्राफिक, यानी कि भाव चित्रात्मक, है ना, भाव चित्रात्मक। और अगर गलती से भी आप इसमें कंफ्यूज होकर के कहीं भी बेस्ट्रोफेदन को लिख लेंगे तो ये लिपि नहीं है, लिपि को लिखने का ये तरीका है, ये लिपि को लिखने का एक तरीका है। तो फिलहाल पिक्टोग्राफिक या भावचित्रात्मक ओलिगार्की के बारे में मैं अभी आपसे थोड़ी देर में चर्चा करूंगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लीजिए। कई सिंधु स्थलों से प्राप्त मानव अस्थि अवशेषों के नृशास्त्रीय या एंथ्रोपोलॉजिकल अध्ययन के आधार पर सिंधु सभ्यता के निर्माण में किन प्रजातियों का योगदान बताया गया? अल्पाइन है, फिर उसके बाद कह रहे हैं भूमध्य सागरी हैं, प्रोटोऑस्ट्रोलाइड हैं, शामी हैं, मंगो मंगोल्स या मंगोलाइड्स हैं। तो इसमें एक नहीं है, शामी नहीं है, तो इसमें आना चाहिए आपके पास एक, दो, तीन और चार। तो ये ध्यान रखिएगा। भूमध्य सागरीय को इंग्लिश में एक टर्म यूज होता है मेडिटेरियंस, है ना, तो आप इसको मेडिटेरियंस कह सकते हैं, ध्यान रखिएगा मेडिटेरियंस। इसके लिए एक शब्द आया है मंगोलॉयड और प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड, इसको आप यूज कर सकते हैं आद्य ऑस्ट्रेलियाई, ठीक है। अब आप समझ में आ गया होगा। कभी कभार एक बार ये भी प्रश्न पूछा गया है कि हड़प्पा सभ्यता में किस मानव प्रजाति के सर्वाधिक हमारे पास संकेत मिलते हैं, तो वो है भूमध्य सागरीय मैक्सिमम है, और alpine sorry proto Australoid second largest हैं, और फिर मंगोलाइड्स और अल्पाइंस हैं, ना के बराबर हैं। और ध्यान रखिएगा नीग्रोटोज बिल्कुल भी नहीं है, शामी बिल्कुल भी नहीं है। तो तदनुसार सारी चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी। और इस प्रश्न को देख लीजिएगा। भारतीय परंपरा में विवाहित महिलाएं सिंदूर का इस्तेमाल करती हैं, तो वो ये कह रहा है कि ये परंपरा शायद हड़प्पा सभ्यता में आई हो, से आई हो। यहाँ पे सैंधव क्षेत्र से प्राप्त नारी जो मृण मूर्तियाँ हैं वहाँ पे सिंदूर भरे जाने के साक्ष्य हमारे पास कहाँ से मिले हैं? मांग में सिंदूर भरे जाने के साक्ष्य नौशारो मेहरगढ़, मोहनजोदड़ो हड़प्पा, बड़ावली मोहनजोदड़ो, या फिर बहावल बहावलपुर और बड़ावली। तो कर पाएंगे शायद इसका जवाब, अगर दे पा रहे हैं तो ठीक है। और जवाब है नौशारो एवं मेहरगढ़, बहुत इंपॉर्टेंट है।
मैं कोशिश करूंगा आपसे कि यद्यपि अगर 20-25 प्रश्न भी हम लोग हल करते हैं तो मैं आपको लगभग उसमें से कम से कम 50 से 60 पॉइंट्स एक्स्ट्रा मैं डिस्कस कर देता हूं। आपकी पढ़ाई ठीक चल रही होगी। और इसी रिवीजन को ध्यान में रखने के लिए मैंने हमेशा आपको बताया है कि आपकी एक बुकलेट है, एंशिएंट मेडिवल मॉडर्न की कंबाइंड बुकलेट है क्लास की। इसमें इतिहास के चुनिंदा 250 पन्ने में इतिहास के समस्त महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी टॉपिक्स को मैंने कवर किया है। इसमें खास बातें मैक्सिमम जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं गागर में सागर के रूप में लिखी गई हैं। टॉपिक के वाइज, टॉपिक वाइज है ये। सैकड़ों छात्रों ने क्लास से, आप हमेशा मैं बताता रहा हूँ, क्लास से सेलेक्ट सिलेक्शन हुआ है, अंतिम चयन हुआ है। तो आप चाहें तो स्क्रीन पर दिए गए इस बुकलेट को मंगाने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। और अब हम लोग अपनी आगे की टेस्ट सीरीज़ की ओर चलते हैं, आगे की क्लास की ओर चलते हैं। और मुझे लगता है कि कोई भी गंभीर छात्र हमारी क्लास के साथ जुड़ सकता है, ठीक है, तो बेटर है। अब देखिए सूची पर ध्यान देना है, पहले तो ध्यान दीजिए, फिर क्या पूछ रहा है, प्रश्न पूछ क्या रहा है, पहले तो ध्यान देना है आपको। और फिर कह रहा है कि कौन से, से सही सुमेलित हैं, तो पहले आप ध्यान दे लीजिए। रोपड़ सबसे पूर्वी स्थल है क्या? पहला जो विकल्प है सबसे पूर्वी स्थल है क्या? नहीं, ये गलत है। सबसे पूर्वी स्थल है आलमगीरपुर, हमेशा आया है, यमुना की सहायक हिंडन के किनारे है, ठीक है। फिर कह रहा है दैमाबाद सबसे दक्षिणी स्थल, बिल्कुल ठीक है, गोदावरी की सहायक प्रवरा के किनारे है। फिर कह रहा है आलमगीरपुर, ये वाला विकल्प गलत है क्योंकि सबसे उत्तरी स्थल है मांडा, और यानी दो सही है। फिर कह रहा है सुतकागेंडोर, हाँ बिल्कुल ठीक है, सबसे पश्चिमी स्थल है और ये सही है, और दाश्क नदी के किनारे है, ठीक है। तो सही वाला कौन सा है? दो और चार, दो और चार, ये दो विकल्प सही है। कहता कि कौन सा सही नहीं है, तब आप विकल्प चुनते एक और तीन। तो अब हम लोग देखते हैं अगला विकल्प इसमें क्या दिया हुआ है, दो और चार कहाँ पे है। दो और चार तदनुसार आएगा, यहाँ पे देखिए सी वाला विकल्प आएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन को देखिए, सिंधु घाटी के लोगों के द्वारा सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली धातु कौन सी थी? थोड़ा ध्यान से देखिएगा, सर्वाधिक किस धातु का प्रयोग हुआ है?
तांबा, कांसा, सोना और चांदी या फिर टिन। जवाब देंगे और ये जवाब आपको पता होना चाहिए, मुझे बताइए। और अगर गलती से भी आपने कांसा चुना है तो गलत होगा। सर्वाधिक जो धातु प्रयोग की गई है वो तांबा है। हड़प्पा सभ्यता के जो भी धातु से उपकरण बने हुए हैं उसमें सत्तर प्रतिशत उपकरण केवल और केवल तांबे के हैं। ये बात क्लियर हुई? तांबे के हैं। क्लियर हो रहा है? कांसा रेयर है, कांसा रेयर है, लोहा है नहीं, कांसा रेयर है। और कांसे में दो धातुओं का मिश्रण है कांसे में, और वो है तांबा और टिन। ठीक है, और जो ये अनुपात है ये भी आप ध्यान रखिएगा, नाइन इज टू वन है। कहता है ये बताइए सबसे ज़्यादा धातु का जो प्रयोग हुआ वो कौन सी है? तांबा है। ध्यान रखिएगा हमेशा। कांसा बहुत रेयर है, लेकिन उस समय की वो बेहतरीन तकनीक है। धातुओं को मिश्र करके एक कठोर धातु बनाने का उन्होंने आविष्कार कर लिया था। और एक बात और मैं बताता हूँ, दुनिया की विश्व की सभ्यताओं के संदर्भ में विश्व में सर्वप्रथम चांदी भी रेयर है, विश्व में सर्वप्रथम चांदी का उपयोग हड़प्पा वासियों ने किया। ऐसे कहते हैं कि विश्व को हड़प्पा वासियों की दो महत्वपूर्ण देन, कपास और चांदी। ध्यान रहेगा, कपास और चांदी। मुझे उम्मीद है आपके डाउट्स क्लियर हो रहे होंगे और अपने प्रश्न जो भी आपके दिक्कत हैं अगर, तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, उसको हम लोग हल करेंगे। अगला टॉपिक हमारा इसके ठीक बाद वैदिक काल होगा, उसके बाद फिर धार्मिक आंदोलन होगा, फिर सोलह महाजनपद, ऐसे ही चलते रहेंगे हम लोग। तो आप देख लीजिए हड़प्पा संस्कृति के विघटन के लिए इंद्र को उत्तरदायी माना है। मतलब इंद्र ने, मतलब ऐसा कह सकते हैं कि यहाँ के जो लोग थे, स्थानीय लोग, यहाँ की जो हड़प्पा सभ्यता थी उसको खत्म कर दिया आर्यों के आक्रमण ने। और आर्यों का जो जो प्रमुख देवता है, युद्ध का देवता इंद्र कहा गया है। इंद्र की एक उपाधि है पुरंदर, दुर्गों का भेदक। ऐसा माना जाता है ना कि यहाँ के लोग दुर्गों में रहते थे, किलेबंद नगर होते थे, तो शायद इंद्र को, तो ये किसने कहा है? मार्शल ने, व्हीलर ने, स्टाइन ने या फिर वत्स ने, किसने कहा है? तो जवाब आपको यहाँ पे पता ही होगा, मॉर्टिमर व्हीलर। ये बात वो कहते हैं। और आपको पता है वो मोहनजोदड़ो से वो बयालीस कंकाल हमें मिले हैं सामूहिक।
इस आधार पे व्हीलर का ये कथन है, ठीक है, ये ध्यान रखने की बात है। तो आप मॉर्टिमर व्हीलर को याद रख सकते हैं। और एक प्रश्न और है कि किसने आर्यों के आक्रमण की संकल्पना को फाइनली डिनाई कर दिया है, उस विद्वान का नाम बताइए मुझे आप। ये काम आपको ही करना है। और देखिएगा ये पूछ रहा है प्रश्न क्या है, कांसे का कुत्ता कहाँ से मिलता है? कांसे का कुत्ता किस हड़प्पाई नगर से प्राप्त होता है? कांसे का पूछ रहा है, लोथल, मोहनजोदड़ो, आमरी या फिर कोट दीजी। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जवाब है लोथल मत चुनिएगा, लोथल से तांबे का कुत्ता मिला है, लोथल से तांबे का कुत्ता मिला है, ठीक है। तो यहाँ से कांसे का कुत्ता मोहनजोदड़ो से मिला है। और हम लोगों की बातें एकदम कंफर्म चीज़ें, एक क्वेश्चन में कुछ नई चीज़ें पता चल रही हों तो आप नोट करते चलिएगा। और अगले प्रश्न को देखिए, ये समुद्र तटीय विस्तार पूछ रहा है, हड़प्पा सभ्यता का समुद्र तटीय विस्तार पूछ रहा है और ये कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता का समुद्र तटीय विस्तार लगभग कितने किलोमीटर था। तो मुझे बता सकते हैं, 1100, 1300, 1400, 1600। तो सही जवाब है 1300 किलोमीटर, है ना। और कभी-कभी ऐसे north to south, east to west, है ना, नॉर्थ टू साउथ कितना है तो 1400 किलोमीटर है, ईस्ट टू वेस्ट कितना है तो 1600 किलोमीटर है। ये सब भी याद रखिए कि उत्तर, उत्तरी छोर, दक्षिणी छोर और फिर पूर्वी छोर, पश्चिमी छोर, समुद्र तटीय विस्तार, है ना, जनसंख्या कितनी है मोहनजोदड़ो की, हड़प्पा की जनसंख्या का रिसर्च किसने किया है, उनका नाम मैं आपको बता दे रहा हूँ, उनका नाम है फेयर सर्विस, है ना, उनका नाम है फेयर सर्विस, ठीक है। और आगे देखिए आप, गरुड़ अंकित मुहर की बात हो रही है, गरुड़ अंकित मुहर की बात हो रही है, इसको देख लीजिए आप क्या कह रहा है, किस हड़प्पाई स्थल से गरुड़ अंकित मुहर के साक्ष्य मिलते हैं हमारे पास। तो गरुड़ अंकित मुहर के साक्ष्य मिलते हैं हड़प्पा, आमरी, कालीबंगा और मोहनजोदड़ो। तो मैं यहाँ पे जवाब आपको बता रहा हूँ और सही जवाब है हड़प्पा। हड़प्पा से गरुड़ अंकित मुहर मिली है। जवाब बहुत करीबी हो सकते हैं, है ना, ध्यान रखिएगा। गरुड़ अंकित मुहर मिले और फिर यहाँ पे कालीबंगा से विशेष मुहर है, व्याघ्र अंकित मुहर है, बाघ के अंकन वाली एकमात्र मुहर है। मोहनजोदड़ो से नाव के अंकन वाली मुहर है, ठीक है। आमरी से बारहसिंगा, है ना, इनके चित्रांकन वाली मोहरें हमें मिलती हैं। तो आपके लिए ये मैच दी फॉलोइंग का प्रश्न भी बन सकता है। मैंने चारों विकल्प आपसे डिस्कस कर दिए हैं और इसको आप बहुत सावधानी से देखिए। और इस प्रश्न को देखिए, हड़प्पा सभ्यता का वह व्यापारिक स्थल जो एक बंदरगाह तो था ही, यहाँ पर निगरानी स्तंभ के साक्ष्य मिलते हैं। और वो ये कह रहे हैं कि लाइट हाउस, निगरानी स्तंभ, लाइट हाउस या प्रकाश स्तंभ, है ना, ताकि रात में जो जहाज हों उनको दिशा का ज्ञान हो सके, ज़मीन का पता चल सके। लाइट हाउस का एविडेंस हमारे पास लोथल, कुंतासी, सुतका, गेंडोर या बालाकोट कहाँ पे है, बताएंगे? तो बिल्कुल ठीक है, और गलती मत करिएगा, लोथल को मत चुनिएगा, ये कुंतासी है। और लोथल एक बंदरगाह नगर है, आपको पता ही है, गोदीबाड़े का साक्ष्य मिलता है। और इस प्रश्न को देखिए, वास्तविक घोड़े का प्राचीनतम जीवाश्म, ध्यान रखिएगा जीवाश्म की बात हो रही है, कंकाल की बात नहीं हो रही है। और कहाँ से मिलता है, तो अब यह है यहाँ से कंकाल मिला है हड़प्पा सभ्यता में। वो बात हो रही है कि जीवाश्म कहाँ से मिला है, तो वो जीवाश्म है पिराक से, बलूचिस्तान में है पिराक, ये बात ध्यान रखिएगा, जीवाश्म पिराक से मिला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। राना गुंडई से घोड़े के दांत मिले हैं। देखिए एक एक प्रश्न में कितने सारे विकल्प हैं और कितनी जानकारियां हैं आपके पास। लोथल से घोड़े का जबड़ा मिलता है हमारे पास, है ना। तो कुल मिला के चार ऑप्शंस मैंने बहुत करीबी रखे हैं और जानकारियां आपको हो रही हैं। जहाँ पे आपको लग रहा है कि नया क्वेश्चन है वहाँ पे आप पिराक देखिए बलूचिस्तान में है, आप बेहतर होगा स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और ये प्रश्न है किस स्थल से हमें कपड़े की रंगाई के साक्ष्य मिले हैं, कपड़े की रंगाई के कुंडाइंग वैट मिलते हैं। तो मोहनजोदड़ो, धौलावीरा, बड़ावली या फिर लोथल, चार ऑप्शन है, जवाब दीजिए आप। बार बार आपसे कह रहा हूँ कि अपने रिवीजन के लिए मेरी टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज से आप जोड़ सकते हैं। और जवाब है यहाँ पे लोथल, ठीक है। एटलीस्ट यद्यपि कि परीक्षा के बारे में अभी हमारे पास कोई विशेष जानकारी तो नहीं है कि कब तक आयोजित हो सकती है, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि हमारे पास ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट टाइम है जब परीक्षा की तिथियों की घोषणा हो। ये जो भी दो तीन महीने का समय मिल रहा है, इसमें जब परीक्षा की तिथियों की घोषणा होने के बाद आप रिवीजन पे लौटेंगे तो ये निश्चित है कि आपको बहुत हड़बड़ाहट होगी, बहुत जल्दबाजी होगी।
अभी आपके पास इतना समय है कि आप आराम से चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हैं, पक्का कर सकते हैं। बाद में जो एग्ज़ाम के समय होने वाली घबराहट है, एग्ज़ाम फोबिया हो जाता है, उससे अपने आप को बचा सकते हैं। आप मेरे साथ मेरी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ में जुड़िए, आपको परीक्षा तक पूर्ण सहयोग मिलेगा मेरा। और अब ये देखिए, मृण्मय ममी, मिट्टी की ममी के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? एकमात्र साक्ष्य हड़प्पा सभ्यता में सुरकोटदा है, लोथल है, आलमगीरपुर है या फिर रोपड़ है। और जवाब यहाँ पर है लोथल। जवाब यहाँ पर है लोथल। और यहाँ पर सुरकोटदा में एक बड़ी चट्टान से ढकी हुई अनूठी कब्र मिलती है। बड़ी चट्टान से ढका गया है उस कब्र को, मिट्टी से नहीं ढका गया है। तो ये भी अपने आप में एक बड़ी, वो कुछ ऐसा है ना कि जैसे मान लीजिए ये कब्र है और यहाँ पर हमने एक बॉडी को रख दिया और इसके ऊपर एक बड़ी सी चट्टान से इसके ऊपर से ढक दिया गया है इसको, ठीक है। रोपड़ में आपको पता है कि कुत्ते दफनाए गए हैं, मानवीय शवों के साथ कुत्ते दफनाए गए हैं। नवपाषाण काल में आपको पता है कहाँ पर हैं। तो ये आज आपने लगभग मेरे साथ पैंसठ से सत्तर प्रश्नों को हल किया। इन बाईस प्रश्नों में हर विकल्प में मैंने कम से कम चार तीन नई जानकारियाँ आपको दी हैं। तो आज की इस टेस्ट सीरीज़ को हम समापन करने की घोषणा कर रहे हैं आज की इस क्लास को, और तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।